स्वागत करते हैं आप सभी का प्रभबडी में मैं हूँ शाकतर पार्टी और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं वाइरस जहां से पढ़ रहे थे उसके पार्ट 3 को तो आज हम सुरू करेंगे पार्ट नमर 3 और उसमें हम देखेंगे कि वाइरस कैसे एफेक्ट करता है कितने ट इसकवरी कैसे हुई कितने टाइप के वाइरस होते हैं और उसमें कौन-कौन सी उन पर टेमप्रेचर का प्रेसर का या सब कैसा इफेक्ट पड़ता है ठीक है तो आज हम डिसकस करने वाले हैं कि कैसे वाइरस को कंट्रोल किया जाए इसके एफेक्ट और इसके करेक्टरिस् के बात करेंगे डिस्ट्रक्शन आफ इनफेक्टिट प्लांट्स यह इसी स्ट मेथट हैं जिससे हम वाइरस को गुरू करने से तो इसमें क्या होता है जो आउगा अगर हम उसको ऑवाइड करेंगे उनका एरिटिकेशन होने से अवाइड करेंगे तो इस तरह से हम control कर सकते हैं Second is elimination of insect तो अगर insecticides use कर रहे हैं जैसे कि बहुत सारे insecticides अभी वारिस पर available मिलेंगे आपको market में तो the use of insecticidal dust and spray reduces the chance of insect transmission यह क्या करेंगे? यह reduce करेंगे chances को Insecticides इसलिए use किये जा रहा हैं अभी के farming में जिसमें भी तो इस तरह से यह eliminate करते हैं चीजों को ठीक है Then the selection of seed तो इसमें क्या होगा कि It should be made from each such fields which were free from infection Seeds of cucurbits, legumes, sets of sugarcans, tubers, rhizomes, bulbs Should be carefully selected यानि यह जितने seed होते हैं cucurbits के, sets के यह सारे चीजों को बहुत selectively आपको choose करना होता है अपने field के लिए तो इस तरह से अगर आप एक अच्छे seed का selection कर पाएंगे तो आप इससे control कर पाएंगे आगे बढ़ते हैं अब बात करेंगे resistant varieties अब resistant varieties क्या होती है तो resistant variety वो होती है जैसे कि यह specially developed किया गया है ऐसे चीज जिसको यह इन सब पर वायरस का थोड़ा कम प्रभाव पड़ता है और यह ऐसे varieties होते हैं जो की research center में बनाए गए होते हैं ओके and they offer the best method for growing healthy crops तो इस तरह से resistant varieties को यूज करके भी आप control कर सकते हैं वायरस को ठीक है आके पड़ते हैं तबाको मजायक वायरस के बारे में हमने पहले वाले लेक्चर में भी आपको पूरे डिटेल में बताया है कि क्या होते हैं कैसे टाइप के वायरस होते हैं कैसे इन और में सवाइब करते हैं और किस मैथड से फैलते हैं अगर आप हम इनकी symptoms के बात करें तो when clearing disease is characterized by modeling of variegation of leaves are referred as mosaic मतलब यह क्या होगा कि अगर आप leaves देखेंगे तो उनके पत्तों पे क्या होगा कि when clearing हो जाएगी उनके जो वेंस निकले होते हैं छोटे-छोटे पत्तों पे आप देखते होंगे कि रेसे टाइप के structures दिखते हैं वह क्या होगा कि वह एकदम से blank हो जाए सब्सक्राइब हो जाएंगे वह वह यलू स्पॉट से ठीक है तो इस तरह से उनमें उसे मुझा कह देंगे और यह सिंप्टम्स होता है अचानक सब्सक्राइब क्लियर हो जाएंगे सारे उसके वेंस और उस पर मॉटलिंग आने लगेगी जिससे हम पता लगा सकते हैं कि इ अब आगे देखते हैं तो बैको मुझाइक वाइरस में वाइरस हो जाएगा तो इस तरह से पता करेंगे कि उसको तुबैक हो है अब आगे देखते हैं इस तरह से पताया उसके बाद से तो बैको मुझाइक वाइरस में वाइरस और वाइरस में कॉन्से से स्ट्रक्टेश और उन्के सब क्लासे यह सारी अचे कि निया है तो यह और इस में फिर मार्मर्य गॉम्र। दिया था एक तो दिया था है यह इलिस्ट्रेट करते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया कि वैसे भी प्रोटीन सीट से सराउंडेड होती है आपको स्ट्रक्चर भी सो किया था पहले वाले लेक्चर में तो यह अंडर एक अप्रोप्रियेट कंडिशन में यहां पर जो वारल पार्टिकल्स होंगे उनको इंड्यूस्ट करके क्रिस्टलाइन स्ट्ट्चर फर्म किया जाता है और जिनका इंक्लूजन किया जाता है बौड़ी में अंदर क्रिस्टलाइन इंक्लूजन बौड़ी ऑफ दो तो बैक मोजायक इस नौन आज टू वायरस पार्टिकल्स ओके तो इसका भी प्रॉपर फिगर है आपको डिसकस कर तो यह इसके बारे में रहा आगे देखते हैं a transmission तो transmission में क्या होगा कि फ्रॉकर से आप जानते हैं कि कोई भी बिमारी हो या कोई-भी वाइरस हो यह जो भी जगह से तूसरे जगह में ट्रांसपर होता है तो इसी पूरे प्रॉस्सेस्ट में को इन्वाल करते हैं तो इस इसमेनेशन आफ टीम फ्रम टू प्लांट टेक प्लेस थ्रों मेकनिकल ट्रांसमिशन और वाइरस इस सो वेरी इंफेक्टिश इस इस अगर एक इंफेक्टिट प्लांट है और अगर कोई वरकर है उसे उसी हाथ से से टेच करके उसको अलग कर रहा है और फिर वही हाथ से एक हल्दी प्लांट को टेच करेंगा तो जो ह scarf थी इस तरह से ट्रांसमिशन होगा तो उसको ऊप्लांट से एक हमौफ यानि वाइरस अफेक्ट करेगा हो जाएगा तो इस तरह से इनका transmission होता है next अब इसका control measure क्या है ठीक है the control measure में one should be avoid infested soil and the use of tobacco refuse on land and which tobacco is to be grown seed bits should be streamed sterilized and well removed from well houses one should also avoid contamination of fans with the virus from tobacco products तो इसका मतलब है कि अगर infested soil है यानि जैसा कि मैं आपको पहले बताया कि अगर हम पहले एक फिल्ड में एक unhealthy plant या जिसको virus है वैसा plant को एक फिल्ड से हटाते हैं और उसमें उसी फिल्ड में healthy plant को भी लगा देते हैं तो अपने आप बिमार हो जाएगा ठीक है क्योंकि यह virus उसमें रहते हैं soil से हटते नहीं और ऐसा ही हम अवाइट कर सकते हैं seed beads के steam sterilized करके उस पर भाप पे उसको सीट को चुन के उसको भाप पे थोड़ा गरम करके warehouses से लाके फिर उसको लगाने से contamination को अवाइट कर सकते हैं और किसी भी तबाको प्रोड़क्ट को छोके healthy plants को नहीं चुना चाहिए अगर आप इसे अवाइट करेंगे तो भी आप control कर सकते हैं ठीक है नेक्स्ट है वाइरस सिम्टम्स इन प्लांट्स तो वैन क्लेरिंग अपन बेंड है कि इस दिए को मेर्ण अपरैंस इन शिस्तेमेटिक इंपक्टिर लीप्स भी घृट के तो इंट कंसिट आफ ब्रादर बैंड ऑफ ख्लोरोसीश के और structure होगा उसे वेंबनने केंगे ठीक है फिर ring spot on incubated and systematically infected leaves the symptoms appears in localized spot this spots consist of various types of chlorosis and necrosis this may be circulate chlorotic areas in which case they are called as chlorotic ring spots okay and in this cases the necrosis may be appear in the rings alternating with normal green area spots are card ring spot okay यानि कि इसमें ring जैसे spot form करने लग जाएंगे और जो normal green area होता है किसी भी लीप का उस पर spotted आ जाएंगे तो ऐसी को ring spot केंगे उसमें ring के structure में spot आएंगे ठीक है then necrosis क्या होता है in this disease of both yellow and mosaic groups यह क्या होता है yellow और mosaic group दोनों ग्रूप से belong करता है इसमें क्या होता है कि जब necrosis involve करते हैं parent काहिमा के साथ में तो जो veins होते हैं leaves के stem के उन्हें streak कह दिया जाता है उस time okay तो जो top necrosis होता है वो effect करता है given host systematically but affect the tissue at the point of incubation by causing a localized breakdown and this type of reaction is known as necrosis necrosis में aloes भी add करेगा और vein clearing की भी ठीक है तो जब यह दोनों साथ में दिखेंगे तो उन्हें necrosis कह देंगे then stunting and premature death वारस diseases with few expectations are hypoplastic in their general effect and this is shown in many cases by shorter internodes smaller leaves fruits and reduction of size of various or other parts okay तो इसमें क्या होगा कि उन्हें premature death होने लग जाएगी कि जैसे कि वह बट कंडिशन है और उसी में ही उसकी death हो गई वह अच्छे से plant survive नहीं कर पाया ठीक है उसकी ग्रोथ रूख गई तो इस तरह से उस पे symptoms दिखेंगे then excessive growth यह some viruses inside formation of masses of hypertrophied tissue known as ination of surface of leaf and stem okay and in other cases virus infection result in the stimulation of dormant birds hyperplastic extensive example of a typical growth and in this extensive stimulation of numbers of birds the potato which from disease इसमें क्या होगा कि अगर बहुत जादा growth भी हो जाता है तो यानि उसके growth में problem virus create करता है यानि किसी भी उसमें बहुत growth भी हो जाएगा तो वह भी symptoms है ठीक है क्यों virus उस पर हो गया then marks symptoms and symptomless careers कुछ ऐसे careers भी होते हैं symptom सिखाई नहीं देता है लेकिन वह careers होते हैं उनके पर already virus का effect होता है वह सिर्फ करियर होते हैं एक से दूसरे तरह पहुंचाने का काम करते हैं बाकि उन पर कोई symptomless career याने उस पर कोई symptoms नहीं दिखेगा वह mask symptoms रहेंगे वह उसको चुपा हुआ रहेगा लेकिन वह करियर का काम करेगा एक जगह से उठाया दूसरे को दे दिया ऐसा ठीक है तो यह भी symptoms है then synergistic effect की बात करें तो there are numerous cases in which symptoms shown by the infected plants okay due to the synergistic of combination of two or more virus जैसे कि rugose mosaic पोटेटो है due to the infection of two viruses okay नेमली पोटेटो वाइरस पोटेटो वाइरस एक्स रख लेंगे पोटेस्टो वाइरस वाइरस रख लेंगे तो जिब तो effect same person काम करें उन्हें synergistic effect कह देंगे तो यह पूरा वाइरस का symptom रहा plant पे आगे बढ़ते हैं यह अपको हम structure दिखा रहे हैं ठीक है बैक्टिरियो फीज structure बैक्टिरियो फीज यहां पर आप इसका दिखाया गया है DNA मिलेगा प्रोटीन मिलेगा उसके हैड में फिर हॉलो कोड़ सीट प्लेट्स उसके टेल में एंड टेल फाइबर्स उसके लग में ओके तो यह इसका पूरा structure है पैक्टिरियो फेस वाइरस का और ग्रूप आव वाइरस विच अटैक बैक्टिरिया वस इसक्राइब इन्हों ने यही नोटिस करके बताया कि कैसे कल्चे को डिस्ट्रॉइ कर रहे हैं और कैसे यह फार्म हो रहा है तो यह इनका इसे absorption और penetration होता है वाइरस का एक फेस पार्टिकल में ओके तो आप फिगर नूमर वन देखिए यह देखिए अनटैस्ट पार्टिकल वह एक अनटैस्ट पार्टिकल है आप देखे होंगे इसका आपने नट देखा होगा उस लाइक स्ट्रक्चर है ठीक है तो आपके भी स् देखे हैं तो वह कहें पर भी ऐसे चुपके अंदर हो जाता है ठीक ऐसा ही हम अगर वाइरस की बात करें तो वह सबसे पहले उनकी जो नीचे टेल्स होंगे उससे वह पहले पार्टिकल पर एक अटेस्ट होंगे फिगर नमर भी देखिए अटेश्मेंट आप दो वाल टेल एंड दन दे कांट्रेक्शन आप टेल्स ने शीट एंजेक्शन आप देने फाइंट के तो सिंपली ऐसे करके इंजेक्ट होते हैं बॉडी में और ऐसे जब आ जाने के बाद से उसके आगे का क्या प्रोसेस है आपको आगे दिखातने हैं यहां पर देखिए इस प्रो वारल संब कंपनीज इंदे सेल्स अनलाइस बैक्टिरियों सेल्स और फेस पार्टिकल तो सेंपली जैसे यह वारेस को मैंने इसके पहले वाले मिस में दिखाया कैसे वह आ रहा है बॉडी पे अटेक कर रहा है फिर वह फेस पार्टिकल देखिए एक होस्ट पर ऐसे अटेक करेगा बैक्टिरियों पर बैक्टिरियों फेस बारस है यह ध्यान रखेगा देन वह फेस में मल्टिप्लाइ करेगा मिल्टिप्लिकेशन करते करते फाइली एक बैक्टिरियों मिल्टिप्लिकेशन यहां पर फिगर नमर दी देख सकते हैं ठीक है तो यह इसका कंप्लीट म है तो interesting modification इनके life cycle का यही है कि certain type of bacteria phase term temperate okay in fact certain type of bacteria in this sentence is genetic material of the temperate virus attached itself in a bacterial chromosome in a manner which is not understand this virus is attached itself by the bacterial chromosomes in a manner which is not understood okay तो यह बस ऐसे ही attached होते हैं तो आज के लिए बस हम आपको इतना ही रखते हैं आगे हम इसके बाद लाइसो जैने साइकल क्या होती है उसके बारे में समझाएंगे तो अपको पूरी अच्छे से समझ में आया होगा ठीक है तो मिलते हैं अपने आफ्ने लेक्ट्ट्चर के साथ में और उसमें देखेंगे लाइसोजैनिक साइकल क्या लाएयोजैनिक साइकल क्या है और eng показыв ława तो मिलते हैं आँ में नेक्स के साथ मैं तब तक के लिए धन्यवाद आप और वी इंफोर मैशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं मिलते हैं नेक्स के साथ थेंक्यू